दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं A to Z multivitamin multi mineral syrup के बारे में। और साथ ही देखिए, इसमें जो है एस्टाजेंथिन भी है, जो कि एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। तो इस syrup के बारे में कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में दूंगा। इसके फायदे क्या हैं, कैसे और कब आपको इसे यूज करना है, इसके इंग्रेडिएंट्स, प्राइस, साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, ये सारी जानकारी जो है आज की इस वीडियो में आपको दूंगा। इसीलिए इस वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। सबसे पहले बात करें इसके प्राइस की, तो सेवेंटी सिक्स रुपए इसका प्राइस है और 200 सौ एम एल की प्लास्टिक की बोतल में आती है। दोस्तों, पैकिंग कुछ इस तरह आपको देखने को मिलती है, जैसा कि आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। आपको ये किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, एल्कम लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा इसको तैयार किया गया है। अब दोस्तों, इसके फायदे क्या हैं ये बताने से पहले सबसे पहले मैं आपको इसमें शामिल किए गए इंग्रेडिएंट्स के बारे में जानकारी दे देता हूं, यानी कि क्या-क्या चीजें इसके अंदर शामिल की गई हैं, इसके बारे में पहले हम जान लेते हैं। तो देखिए, ये जो a to z syrup में जो इंग्रेडिएंट्स मिले हुए हैं, इसमें बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स का इस्तेमाल है वो किया गया है। देखिए, इसमें vitamin A, vitamin B one, B two, B three, B five, B six, vitamin E, C, biotin, zinc, manganese, iodine, selenium, molybdenum, ये सभी विटामिन्स और मिनरल्स इसमें जो है शामिल किए गए हैं। और देखिए, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इसमें एस्टाजेंथिन भी शामिल किया गया है, जो कि एक एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। ये इम्यूनिटी के साथ-साथ सेल्स के लिए भी फायदेमंद होता है। दोस्तों, अगर a to z syrup के टेस्ट की बात करें तो मैंगो फ्लेवर इसमें जो है एडेड है, जिस कारण टेस्ट का कोई भी इशू नहीं रहता है। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो सबसे पहले अगर आपके शरीर में किसी भी विटामिन या फिर मिनरल्स की कमी है जो कि इसके अंदर शामिल है, तो वह कमी है वो दूर होगी और न्यूट्रिशन सप्लाई होगी, ताकि आपकी बॉडी है वो अच्छी तरह से फंक्शनिंग है वो कर पाए। शरीर अगर आपका कमजोर फील करता है, थकान की समस्या रहती है, ताकत की कमी रहती है, सुस्ती रहती है, लेक ऑफ एनर्जी फील होती है, आप जल्दी थक जाते हैं, आप कोई भी काम करते हैं तो उस कंडीशन में काफी अच्छा जो है आपके लिए हो सकता है a to z syrup. क्योंकि देखिए, हो सकता है कि आपके शरीर में कुछ विटामिन्स और मिनरल्स की कमी हो, जिस कारण आपको इस टाइप की समस्या है वो देखने को मिल रही है। अब इसके अलावा फिजिकल और मेंटल हेल्थ को बूस्ट करने का काम भी करता है। इसके अलावा ये जो है इम्यूनिटी सिस्टम को भी बूस्ट करता है, जो कि काफी अच्छी बात है। इसके अलावा ये जो है आपके स्किन के लिए और बालों के लिए भी अच्छा है। और साथ ही देखिए, कुछ हद तक ये भूख बढ़ाने में भी हेल्प करता है। तो यानी ओवरऑल आपके हेल्थ के लिए एक अच्छा टॉनिक मैं इसको बोल सकता हूं। अब दोस्तों, यहां मैं आपसे एक बात कहना चाहूंगा कि यह syrup किसी बीमारी का इलाज नहीं है, ये किसी बीमारी को ठीक करने की मेडिसिन नहीं है।
अगर किसी बीमारी के कारण किसी भी तरीके की आपको वीकनेस है, कमजोरी है आपके शरीर में उत्पन्न हुई है, तो वहां पे इस्तेमाल कर उस कमजोरी को दूर किया जा सकता है। तो दोस्तों इस प्रकार से ये जो है काम करती है। तो इस प्रकार से इसके जो है फायदे हैं। दोस्तों अगर बात करें इसके डोज की, यानी कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है, अगर इसकी बात करें तो एक टीस्पून फुल यानी पांच एम एल आपको लेना होता है एक दिन में। और देखिए मैं आपको इसे ब्रेकफास्ट करने के बाद लेने की सलाह वो दूंगा। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन अगर बात करें बच्चों की तो बच्चों को देने से पहले doctor से जरूर सलाह लें, क्योंकि देखिए डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। इसके अलावा जिनकी दवाइयां चालू हैं, बीपी, डायबिटीज के पेशेंट हैं, मेडिसिन वगैरह आप ले रहे हैं, तो आपको doctor के सलाह के बाद ही इसको इस्तेमाल करना है। इसके अलावा जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं या फिर स्तनपान करती हैं तो उनको इस मेडिसिन को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, अगर doctor सलाह दे तो ही करना चाहिए। दोस्तों इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको इस मेडिसिन यानी कि इस a to z syrup को इस्तेमाल करने से पहले doctor की सलाह जरूर लेनी है। आपकी प्रॉब्लम कैसी है, कितना और कब तक आपको इसे लेना चाहिए, इस बारे में doctor आपको सलाह देगा, तो इसीलिए एक बार doctor की सलाह जरूर लें। अगर साइड इफेक्ट की बात करें तो शरीर में खुजली हो सकती है, पेट खराब हो सकता है या हेडेक, इस प्रकार के साइड इफेक्ट हैं वो हो सकते हैं कुछ कुछ केसेस में। हालांकि इसके बहुत कम साइड इफेक्ट देखे गए हैं, लेकिन फिर भी ये एक मेडिसिन है। अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इश्यू लगता है इसे लेने के बाद में, तो इस बारे में तुरंत doctor से कंसल्ट करें। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.